हल्लो हैपिनेस फैमली मैं डॉक्टर परवत्रा साइकेट्री साइको थेरेपिस्ट एंड काउंसेलर मनुचिकिसक वैसन मुक्ति एवं सेक्च्चुल मेडिसिन स्पेशालेस्ट साइस की नजर में सक्सेस्फुल पॉजिटिव लोग निगेटिव सिचुएशन में कैसे सोचते है क्यों आपकी पॉजिटिव थिंकिंग समय आने पर तकलिफ की घड़ी में काम ही नहीं करती जिसे आप पॉजिटिव थिंकिंग समझ रहे हो शायद वो पॉजिटिव थिंकि यानिक चिकिसा पर आधारित है ऐसे जीवन उपयों की साइन्टिफिक वीडियो आसान और सरल भाशा में देखने के लिए इस चैनल को अभी सस्क्राइब किजिए देवी और सज्जनो परसो की बात है पपू मेरे पास रोनी सुरत लेके आया बोला परवदरास सर ये पॉजि प्रपोच करने गया उसको फुल दिया तो उसने मुझे चाटा जड़ दिया जिसे तुम पॉजिटिव थिंकिंग कहते हो ना वो पॉजिटिव थिंकिंग नहीं है इसे मुंगिरी लालके हसीन सपने कहेंगे जो सिर्फ सोच में ही हसीन लगते है मेरी बात को बीच में काट कर पपू बोला और सपनों से बाहर आते ही असलियत में थपड पड़ती है समझ गया हूँ सर लेकिन अभी ये तो बताओ कि positive thinking positive कलपना करना नहीं है तो और क्या है क्या आपके मन में भी यही सवाल उमठ रहा है कि आपकी positive thinking सिर्फ positive कलपना मातर है आये देखते है positive thinking के सही मायने याने positive thinking एक सपना positive thinking एक कलपना नहीं है positive दुरुष्टी कोन से करने वाला कर्म है सपना तो शेक चिल्ली ने भी देखा था अंडो से चुजे निकलेंगे फिर मुर्गिया और बक्रिया और फिर क्या-क्या और आखिर में वो सपनों का घड़ा फोग जाता है एक कहानी आपको पता है ना तो क्या आप शेक चिल्ली को positive सोचने वाला इंसान बोलेंगे नहीं ना दिविया और सज्जनों आपकी positive thinking कहां बसती है ज़रा सोच के देखो आपके सपनों में या फिर execution में कामों में दिविया और सज्जनों याद किजे आपने अब तक कितने लोगों को उनके problems में कितनी बार ये सला दी है कि positive सोचो positive सोचो सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा बहुत लोगों को दी होगी अभी तक सला देते समय हमें भी अच्छा लगता है है ना और सुनने वाले को भी सब ठीक हो जाएगा ये सुनकर अच्छा लगता है लेकिन दिल बहलाने के लिए ये खयाल अच्छा है गालिप लेकिन इससे मात्र उनके problem solve हो रहे हैं कितने भी विब्दा आन पड़े समस्य का समाधान निकालने के लिए positive दुष्टी को रख कर अपने आपको बनाए रखने की हल निकालने की तरब डड़े रहने की तक्निक ये positive thinking है लेकिन सर सच बात ये है कि जब problem आती है तो कुछ सुषता ही नहीं है ये positive thinker लोग आखिर problem में problem को solve करने में सोचते कैसे है पपु ने पुछा पपु के साथ आईए हम भी देखते है successful positive लोग सुषते कैसे है they can see positive side of the things समझाता हूँ पपु सही कह रहा था जब समस्या आन पड़ती है तब कुछ नहीं सुषता है क्यों नहीं सुषता है क्योंकि हमारी नजर सिर्फ समस्या के negative पहलू उपर ही होती है देखो समस्या का पहाड जब अपने सामने आन खड़ा होता है न तब हमारे सामने उस आडे पहाड की दिवार के सिवा कुछ दिखता नहीं है लेकिन ध्यान से देखो जड़ा साइड से एक संकरा रास्ता भी जा रहा है इसको हम शायद नजर अंदास कर रहे है मेरे कहने का मतलब यह है कि समस्या कितने भी बड़ी हो विपदा कितने भी आन पड़े कितने भी नकारात्मक परिणाम होने वाले हो कोई सकारात्मक चीज साथ साथ में हमारे साथ मौजुद रहती है नजर मातर चाहिए उसे देखने के लिए ये सुनकर पकु ने कहा बिल्कुल सही सर पिंकी ने मुझे चाटा दर्ड दिया मेरा दिल तूड गया ये निगिटिव बात हुई पर पॉजिटिव बात ये हुई कि उसने अपने बॉड़ी बिल्डर भाई को नहीं बताया नहीं तो मेरा क्या क्या तूट जाता दिवी और सज्जनों अगर आपकी नजर सिप संकट के समस्याओं के नकारात्मक पहलो उपर है तो बहुत टेंशन आएगा दिमाग काम नहीं करेगा और आप अंदर से तूट जाओगे लेकिन अगर आपकी नजर छोटी सी ही क्यों ना हो थोडी सी ही क्यों ना हो सकारात्मक बातों पर है वहां मौजूद तो आप अपने आपको बनाए रख सकोगे सपोर्ड एक मानसिक आधार का काम करेगा आपको तूटने से बचाएगा जरा सोच के देखे ऐसा होता है ना पर हर निकिट्व परिस्थिति में पॉजिट्व बाते हम खोज पाएंगा ऐसा थोड़ी ना है पप्पो मुझे पुछ रहा था मैंने पानी का ग्लास दिखा कर पप्पो को पुछा पप्पो आपको क्या दिख रहा है बोला आधा खाली ग्लास है मैंने कहा पप्पो आधा भरा हुआ है पप्पो ने फिर कहा मैंने अगर ग्लास में कुछ पानी ही नहीं है तो मैंने कहा फिर भी वो पूरा हवा से भरा हुआ है पप्पु ने कहा मैंने हवा ही पूरी निकाल दी तो मैंने कहा गलास तो है न पप्पु ने कहा अगर गलास भी नहीं है तो मैंने कहा गलास नहीं है तो और भी अच्छा है ना गलास है ना कुछ भरा हुआ रहने के कोई समसा ही नहीं है पपु ने मुझे हाथ जोड लिये पपु ने कहा मान गए गुरू लेकिन सर ये सब ठीक है विप्रित परिसिते में हम positive चीजों पर भी focus करेंगे पर जब सब कुछ करने के बावजूत ऐसी थपड़ पड़े हम फेल हो जाए हमसे कोई गलती हो जाए तो दोस्तों पपु का सवाल पर जायज है आये देखते हैं successful positive thinker ऐसे situation में क्या करते है they never define themselves by mistakes they learn from mistakes समझाता हूँ बचपन में नीचे गीर गीर कर ही हम चलना सिखे है है ना cycle सिखते समय कितनी बार हम हातों पेरों पर चोटे खाई होगी हमने पर इस गिरने से ही आप सिखे है है ना इन चोटों ने ही आपको cycle चलाना सिखा है दिवियर सज्जुनों नीचे गिरने से हम कमजोर नहीं बनते चलना ही बन करने से जरूर कमजोर बन जाएंगे हमारी गलतियों से failure से हम loser निकम में नहीं बनते हैं बलकि गलतियों से सिखते हैं और जीवन में और और होशयार बनते चले जाते हैं तो अपनी गलति का अपने failure का हमने स्विकार करना चाहिए कहां गलति हुई है किस वजह से fail हुए है इसका analysis करना चाहिए इसको सिखना चाहिए और उसे सुधारना चाहिए तो ऐसी situation में positive thinking क्या रहेगी positive thinking ये रहेगी कि मैं मेरे कुछ चीजों को सुधारूँगा थोड़ी से मेहनत और करूँगा तो मुझे जरूर success मिलेगा ये बाते सुनकर पपो उचल कर बोला अभी मैं भी positive thinker बन गया हूँ मुझे मेरी गलति समझ में आ गई है मैं भी अभी मेरी गलति को सुधार कर आगे बढ़ूँगा मैंने पुछा क्या करेगा रे पपो पपो ने जवाब दिया इस बार मैं वो गलति नहीं करूँगा अभी मैं helmet पैंके जाओंगा देखता हूँ कैसे pinky मुझे चाटा मारेगी मैंने कहा प्रभू आपके चरण कहा है मैंने कहा बेवकूफ helmet से तुझे चाटा नहीं पड़ेगा पर उसने आलरेडी तेरे proposal को तो ठुकरा दिया है ना पपो परेशान होकर बुला अभी आप ही बताओ सर पपो गिडगडाने लगा मैंने कहा ये काम मेरा नहीं है तुझे तेराई रास्ता ढूणना पड़ेगा मैं इतना तुझे बता सकता हूँ कि उम्मीद नहीं छोड़ना है दिवी और सज्जनों यही है successful positive thinker की निशाने भी they are always hopeful उम्मीद पर दुनिया कायम है उम्मीद पर हमारा जीवन भी कायम है positive लोग अपने साथ कितना भी बुरा हो जाए कितना भी नुकसान हो जाए उज्वल भविश्य की आशा की जोत वो कभी बुजने नहीं देते है वे कभी निराश नहीं होते है ना उम्मीद कभी नहीं होते है ये आशा फिर से उठ खड़े होने की परिस्तिती से फिर से लड़ने की प्रेणा देती है ये बाते सुनकर पपो अच्छानक सिना तान के उठ खड़ा हुआ हम होंगे कामयाब हम होंगे कामयाब एक दिन ये गाना गाते गाते वो निकल पड़ा मैंने पपू से पूछा अरे पपू कहां चल दिये पपू ने कहा आशा को प्रपोज करने उदर से पपू क्या हो अचे ये दिवी और सजुन ने ये पपू दो कभी नहीं सुद्रेगा लेकिन पपू के साथ आज हमने बहुत कुछ सिखा है क्या सिखा है परिस्तिति कैसे भी हो लेकिन आपके नजर से पॉजिटिव चीजों पर दुरलक्षन नहीं होना चाहिए भले ही वो छोटी से छोटी क्यों नहीं हो थोड़ी सी ही क्यों नहीं हो अपने फेलिवर से गलतियों से हमने नहीं सीख लेकर बहतर तरीके से आगे बढ़ने के प्रयास करने चाहिए उम्मिद रख कर फिर से उठ खड़े होकर आगे बढ़ना चाहिए देवी और सज्जों आप अपने कटिन परिस्तितिव में खुद को कैसे पॉजिटिव रखते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखे है शायद आपकी स्ट्रेटिजी किसी और के काम आएगी है ना तो जरूर लिखे है आपको पता है मानसीख स्वास्ता के बारे में बहुत ही कम लोगों में जागुटता है उसमें भी इंटरनेट पर सही साइंटिफिक जानकरी की भी बहुत खनी है और उपर से आसान और सरवभाशा में और भी कम अगर आप इस वीडियो को कमेंट करते हैं लाइक करते हैं शेयर करते हैं तो ये युडूप अल्गोरिदम है ना यूटूप का इसे जादा से जादा लोगों को दिखाता है इस वीडियो को आपके एक लाइक, शेयर, कमेंट से शायद किसी जरूरत मन को ये साइंटिफिक वीडियो मिले और इसकी जिल्दगी बदले